इनोग है एक बंदा बचाएवल नाइस सब्सक्राइब स्वागत दोस्तों आज की एक और पहतरीन बीजाइस की वीडियो में आज है बीजाइस के वाइल कार्ड का लास्ट एंड ग्रूप 3 एंड ग्रूप 4 के मैचीज हमें देखने को मिलेंगे ग्रूप 3 में जो टीम्स रहेंगी वह रहेंगी आपर मेडल एसपोर्ट टीम फॉरहर टीम जीरो क्रेटिक एसपोर्ट और फॉरव टीडव ओबी एस वैल क्रिंस की टीम भी अपने को देखने को मिलने वाली है एंड कुरूप 4 में जो टीमे रहने वाली है वो तो आपको पता ही है इसलिए तो आज पंडे है सोल गोड लाइक एंटिटी तीनों ही सेम ग्रुप में अपने को देखने को मिलने वाली है एंड किसका कमबेक होगा और किसका नहीं वो आपको वीडियो देखने के बाद ही बता लएगा तो आईए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के लैट्स को सब्सक्राइब को अपने फेवर में लेके जाती हुई जो अच्छा के लिए और उडाइक उनी भाइगा एजे का सिस्टम कर दिया फेल नेड से ही फाट दिया वही एजे को सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब भी होता है आज तो वही सारी टीवे केल रही है कर दो आपको लगेगा हूँ इसलिए कि मैं सोगे उटा हूँ हुआ हुआ है तर्बो को भी नोक कर दिया गया वही एडी का बढ़िया ग्रेनेड में है इसके रहे हैं कि प्रिंस कैसे सब्सक्राइब आलेगा बहुत दूर से क्यों नोक खा रहा है पाल तुमें वोल्ट वाले उंगली कर रहे थे हासे दूर से एडी ने कहा कि एडी जोन में क्यों नहीं है आर वी एंसी को फिरिश कर दिया गया पर टीम जी की तवारा बढ़िया डैट वस नाइस मोली बिल्कुल जला डाला बाई फैल पादी की तरह फैलती ना एक तो यार यह मोली यार पता नहीं क्या सीन है एडी जोन से फिनिश हो है वेराउस में है बिल्टा वाले एंड उसको भी शायद फिनिश कर दिया गया अभी फिलाद यप ग्लिच एक्स रिबॉन वर्स टीमजी हो गया यहां पर लग रही है अभी के लिए बट नहीं अब इक्कॉल नहीं है कि यह है विस्टेए क्ले चॉट्व प्लेयर लाई होगा संगा यह इस ग्लिच का भी एक Allah फिलूट घेल अश्चंग के तीम लाई है मारे मारे टोड़ सा नसा कंफूज़ों होगी मेरे को मारे लग डिच वाले को तो कर दिया आ कात्मा एने आरफएट डबलुवालों को ल कि लेकिन आरू वाली टीम को पता एक सामने चार और और बत्ठा गए गहीं है कि देखो तो देको बीट आरफुरड डबलू को ही पता आ वे इसकी नट के पाद डूर के बारे कुछ आप कि एदेधिया वही डाइनसंस को देधिया डाइनस उसको देधिया बाई यार मैं तो बोल रहा था कि तुम्हें पता होना चाहिए भाई ओविसली भाई सामने अगर चार बंदे तो एक कई और भी है ना भाई के लिए मैं कुछ हूँ यह थी हमारी मैच नंबर वन की स्टेंडिंग्स क्रूप तरी के रोका यह चिकन निकला दो दोस्तों कि गिरा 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 लड़के नाइस था एक नंबर काई लो एक नंबर काउट पहले को या लिए पीछे ते जो कवर पायर वो भी आने दीजाए पसका आउट वह मार क्यों नहीं रहा उपर से अरे ब्रू मार देता है टीएमजी वालो से टीएमजी के दो ही पठ्थे अलाइव हैं और जबकि फ्लोक अभी भी नेट कर रहा है बढ़िया एक रिनेट जाएगा प्रेंक्लिन लास्ट पठ्था बचते वे भाई उसको भी यहां पे इलिमिनेट कर दिया जाएगा पाउए देखने को मिलेगा अगर आप लोगों को नहीं पता है इस बात का तो वेस और दलजीत पाझी डोनों ही अब ली जैनेसिस वाले ही बचेंगे बिकोज रो की स्थिति यहां पर थोड़ी सी अच्छी नहीं है दोस्तों रो नहीं बचेगी यहां पर रो नहीं बचेगी इनका एक बंदा के बाहर था उसको भी एलिमिनेट कर दिया रहेगा बचे है अब वन वी थ्री का वन वी वन ही बचा है भाई वो उसको रिवाइब के लिए जाएगा तो भाई क्या कर रहा है इसमी लेट सी अगर पॉसिवल ह पॉसिवल नहीं है बहुत बड़ी विस्टेक भाई इनका एजियल की तरफ से किलफिड पढ़नी चाहिए थी उनका ध्यान अपने बंदे पर था कि हो बचेगा एनिवैंस की नेट हो और यह हम देख सकते हैं मैच टू की स्टेंडिंग्स गुरूप नमबर थ्री में जो आ बट कोई बात कोई बात नहीं दोस्तों आईए देखते हैं नेक्स मैच का क्या सीन बनता है एंड यहां पे ग्रिनेड बिल्कुल एम जे के मूँ पे वाई बतलत वह तो है जिंक्स तो है जिंक्स तो है टा सही मिरगाता है स्पीरो ऐवी मैजी के रास्ते पर चले रहा है बतल यहां के रिणेड ने यहां पर टीड़ वोपी को भी कतम कर दिया है सेंट्रिक बोल रहे ना यह एक आइड ओफ सेंट्राइस सेर्कल बनेगा तो बोल्ट के लिए पोच अधा इंपोर्टेंट फाइट बोल्ट के लिए फग ना मत बोल्ट वालो फग ना मत अगर एक भी बोल्ट का एक और बन्दा फटा बैई जीरो यार लास्ट बन्दा बस्ता गल्स वोल्ट को एलिमिनेट कर दिया गया है एक पॉइंट पैरेडक्स यह तो कोली भाई नहीं हो सकते बाई आतंकी ने आपकाईलो को डाउन किया मैडल तो कोली भाई हो ही नहीं सकती बाई कोई कोई भी चान नहीं है मैं बिल्कुल मतलब जैन्मिन बात बोल रहा हूं तो मैं मैडल कोलीफाई हो जाए ऐसा हो ही नहीं सकता तीजेड के भी चांस कम लग रहे विकोज वो भी दो केशुल्टी ले चुके यार एक मैडल नहीं देदी पीछे से पैरडॉक्स ने और एक वह इस टैप टैप देगने को मिलेगा सुरी टपाटब देगने को मिलेगा लो किया गया एंड यहां पे टी एमजी को एलिमिनेट कर दिये गया दोस्तों पिनिश करते हुए उनका खात्म होते हुए और यहां पे स्पोट किया जिबोन वर्सस प्लेइच वर्सस रबी अर्मल सी वर्सस एक वर्ष पठ्थ हैं जोन के बाहर है वह कून है और यहां पर प्लेयर को नोक फ्रेश जाल दिया है अच्छा वह जनेसिस के जैरो गोड है गरे जाएगा बढ़ी अमस्त फिल्कुल एक हो नहीं था है अब यह चिकन टी-एच के नाम हो गया विकोज एड़ सेम टाइम जब उनका ध्यान पीछे था टी-एच ने आपे मूग किया अपना और दे दिया एक बंदे को एंड इसे के साथ जो टी-एच का यह चिकन है वो कंपर्म होते हुए दोस्तों जैर इसको जैर को देगा नहीं लेकिन उनको यह फ्रैक दोन से बढ़ रहेगा भाई ती-एच का यह चिकन सवाल यह क्या इतना काफी रहेगा सवाल सिर्फ इतना ही है कि क्या इतना काफी रहेगा आओ देखते हैं वो कौन सी टीम होने वाली है जिन को हमें लगता है कि जो कौलिफाई हो जाएंगी और जो टॉप सिक्स्टीन में फिलाल हमें देखने को मिलेगी यह हमारी ओरोल स्टेंडिंग्स गुरूप तीन के मैचेश खतम होने के बाद अभी गुरूप पॉर के मैचेश बाकी है आप टॉप सिक्स्टीन तीम्स देख सकते हो थर्टी नाइन अभी फिलाल कटॉप बट मेरे को बिलकुल अच्छे से लगता है कि यह कटॉप अरौं है तो पिलकुल साथ साथ ही गुमने लग गया ले दिया भाई यह गूम गूम के मारें के बता रहूं हो मैं तुम्हें दो बंदे डाउन हुए पर इसकी टेट तीन डाउन हुए लव एक और पट्टे को डाउन कर दिये हैं पर एक ही पट्था बचता है वो भी थोड़ा दूर है रोनी को रिवाई मिल जाएगा मान्य को भी रिवाई मिल जाएगा सिचुएशन टर्न करने की कोशिश करी ओल्मोस्ट कर भी दी थी बट आईकु सोल वर्सिस वीस्टी हमें देखने को मिलेगा दोस्तों यहां पर नकुल को स्पोट किया गया और नपुल को नकुल को नोक कर दिया गया भाई डैसल नाइस वन अच्छा स्प्रेज है लेकिन क आप इसको फिनिश कर पाओगे मेरे ख्याल में हो जाएगा रोनी को भी नोक कर दिया गया एंड यहां पर मन्ने को भी डाउन कर दिया जाएगा एक कुसोल का पैजिक को नोक कर दिया है आपे फैक्टरी पे जोन पूरा का पूरा गोडलाइक इसपोर्स के उपर दोस्तों यह मैच पेहद जरूरी है भाई गोडलाइक के लिए इतना इंपोर्टेंट इसकी कोई हग नहीं है कैन दे कनवर्ट इट सवाल सिर्फ इतना है क्या वो इस गेम को कनवर्ट कर पाएंगे सिर्फ इतना सवाल है आओ देखते हैं भाई बहुत इंपोर्टेंट है बहुत इंपोर्टेंट है मुश्किल है इनको इलिमिनेट करना पड़ेगा व्यस्ट को अगर इन्होंने प्लेइंग स्पेस दे दियाना दिक्कत हो जाएगी और उपर से टीएच डबलू भी आ गई है टीएच डबलू को तो लेकिन हाथ क सिस्टम फेल है बता रहा हूं मैं अब इस को भी आपर डाउन कर दिया गया है दोस्तों मीनों यहां पे थोड़ा सा मोली के अंदर जाके लोग हुआ दो प्लेयर्स अब भी भी आपे जिन्दा जैली ने एक को डाउन किया लास्ट प्लेयर जिन्दा विस्टी का शिराज एंड यहां पे खतम कर दिये जाएगा विस्टी को गोडलाइक के नाम चार्क फिनिशिज अपनी जगह को कंट्रोल में रखेंगे वहाँ पे क्या लग देए दोस्तों चैटी मेल आई वहाँ आपे क्या गोडलेक इस मैच को कंवर्ट कर पाएगी स्टिफलर को थोड़ी परिशानी होने वाली है और स्टिफलर ने थोड़ी गलती कर दी वहाँ आपे सिम को भी डाउन कर दिया गया भाई मीनो को भी डाउन कर दिया गया तने ओपन में कहा फस गए यह लो इनके बास 35 सेगे आपने आपको रिसेट करने के लिए आइटिंक वो रिसेट हो सकते हैं भी भी रिसेट हो सकते हैं आने जो नोग किये थे पता है पता है बैक एक को डाउन किया गया ब्ड़क कर देंगे बिल्कुल गोड्लाइक वालों को एडिमिनो को डाउन किया गया जोनाथन को डाउन किया गया सिम को भी डाउन किया गया एड इसी के साथ most probably एलिमिनेट हो जाएगी भई गोड लाइक एलिमिनेटेड एसनेस बढ़े में बहुत सारी बात हुई थी बढ़िया नौग भई जैरो एक नमबर एक को बढ़िया भई बढ़िया है नमार अभी एक को नाइस वन यूवी जोड के तो लग गए बढ़िया एक ग्रेंट आएग गोड लेक के पहले मैच में बनते हैं दोस्तो आठंक एक मिरामार और एक सानोग देयाव टू सम्थिंग ग्रो जोन था एडवन्टेज नहीं उठा पाए जितना मैक्स पेक्ट कर रहा था कि अट लीस्ट सेकेंड या थर्ड विद कम से कम आठ से नो फिनिश बैट रहता प यह हमारी पॉइंट से बल भाई मैच नंबर वन की जो की है मतलब लास्ट ग्रूप के पहले मैच की तो भाई देखते हैं इनका क्या सीन बनता है ब्रो गोड लाइक आठ पॉइंट्स थोड़ा बेटर खिलना पड़ेगा देखते हैं नेक्स्ट मैच में क्या सीन बनता है देखो सोल और डिकॉलिफाइड है एंटिटी एंड गोड लाइक का मेरे को है थोड़ा सा कि दोनों ही टीमों का कमबैक मैं देखना जाता हूं बागी तो समय बताएगा आईए देखते हैं जोन उपर बाग जाएगा आपिस तो दिक्कत हो जाएगी ओ नाइस है बाई जोन काफी फेवर करते हुए एंटिटी गोड लाइक इन दो टीमों को और दोनों के लिए बेहत जरूरी है इंकाबला क्या गोड लाइक इस जोन का एडवांटेज उठा पाएगी सवाल यह उठता है जोनतन ने आपर रीपर को फिनिश किया मान्या इस बिन एलिमिनेटेड एक पठा अलाइवेवास सोलगा अब देखे जाग उसके पास मौका कि यहां पर थोड़ा सा अपनी टीम पॉंप समाला पूरा को पुरा पुरा जोन अदोस्ता अभी वी उनको और फिनिशिश नहीं है फिनिशिश सिर्फ तीन अब वो वर्दान और निको और ही कहीं चलेगे एंटिटी को दे देंगे हैं आगे ओकल यार विस्ट के बीश्ट को यहां पर डाउन किया एंटिटी ने भाई ब्लक के अलावँ कुछ नि बोलोंगा मैं बहुत इंप्रिंट यार ए एंटिटी के लिए कितना इंप्रिंट घोड हें और हर जेके करा दिया क्या होता है वाई एक नोग बढ़िया नाइस वाद मीनो एक नंबर एक और नोग मीनो जुर्री एक और एक और एक और नोग सिंप्रे दो नोग निकाले आपे दोस्तों लास्ट बंदा पचायवाज उसकी पता लगी है नाइस सब्सक्राइब यहां पर गोडलाइक के नाव जैली को डाउं किया गया भाई यह लास्ट निकाल लो पौर वी पौर तुमारी सिच्वेशन है कि एंटिटी वर्सेज गोडलाइक भाई यह है क्वालिफिकेशन का मैच गोडलाइक को बहुत ज्यादा जरूरत है यह मैच की इनके पास भी सारी जो अटैब क्या बलते हैं अपने पॉस्टिश्री विविल करती जोनतर वो बुस्टोर के बार होगे सिंप है अपर डाउं के चॉनतर उनको भी डाउं करा जाएगा और एंटिटी का कमबैक हो गया यह क्वालिफिकेशन का मैच था यह क्वालिफिकेशन का मैच सा दोस्तो 4v4 की सिच्वेशन एंड जोन में दोनों ही टीमों को चिकन की बेहर जरुरत पूस बम सारे है भाई कुछ नहीं बोलू मैं रोंकते खड़े हो गए भाई अब देखते हैं आखरी मैच की तरफ बढ़ देखेंगे फिलाल का चल रही है और फिर देखेंगे आखरी मैच में क्या सीन रहेगा वाई कौन सी वो 16 टीम होने वाली है जो यहां पर क्वालिफाई करेंगी फॉर सेमी फाइनल्स वीक वन भाई साब क्या मैच थे गोड़ लाइक के पास काफी ज्यादा जोन पेवर था भाई साब क्या मैच थे मजा है आज देखें आखरी में 44 सिट्वेशन एंटिटी वर्सेज गोड़ लाइक की एंड एंटिटी का एक बहतरीन कंबेक में देखने को मिला पचास का आकड़ा उन्होंने टच कर लिया है अब गोड़ लाइक को चाहिए भाई पॉइंट एट लीस्ट पॉइंट यह दोस्तों और और दस पॉइंट की और दस अंकों की उन्हें आवशकता है आईए देखते हैं आकरी मैच में क्या होता है करेगी तो काली करेगी मैं बता रहरा है गोड़लेख तक यहाई करेगी अब यह दोस्ते हैं किषेक्रांट हुए किसे और उनकी फाइट पर इस क्या गंदी गसब गंदी पसट हो रही है एन्वी वालों क्या दोरी है एन्वी तो ले रहेगी एक टीम को एप एलिमिनेट किया वही वर्जिन नाइंग को गया ओके बहुत आप यार गोटलाइक का जाएगे लेकि नियांसे बाई बहुत बढ़िया एक पट्टव गया फिनिश किया गया नाइस वन भाई निकलो यहां से निकलो अच्छी बात है कि जैली फाइट लीड करता है भाई इस वेरी इंपोर्टेंट भाई मैं कुछ बोली नहीं पा रहा क्या बोलूँ सिंप एक नंबर भाई एक नंबर जोनी भी एक भाई एक नंबर लेट गो इन यह सारे फिनिश मिल जाए वैस तुम्हें कुछ नहीं जिये हो बाई मिनो एक नंबर नाइस वर्टी चेंट करने वाला सिस्टम बहुत बढ़िया था इस फाइट को जो हो निकाल लेगी घंब भी यह पर फिनिश कर दिया रहाएगा तो बहुत तुम्हारी फिनिश और ही करी है उस बंदे ने अच्छे जोन में अच्छे सरकल में जस्ट फिनिश निकालने कुछ नी जैली ने एक और फिनिश निकाला चैंट फिनिश गोड़ लाई की स्पोर्ट के नाव सोल भी यह है फोर वी फॉर सोल वर्सिस गोड़ लाई के एंड में हो गया तो दस चे पाथ चार तीन दू आठ पॉइंट हो चुके हैं 33 प्लस एट 41 41 डन कर देगी इनको क्लियर कोई दिख्कत नहीं है साथ फिनिश यहाँ पे गोड़ लेक के ना मीनो ने आपर मन्ने को डाउन किया दोस्तो रोनी ने हंदो को डाउन किया रोनी ने एम गोड़ को फिनिश्ट भी किया रेवन का तो खातम है एक बंदा बचायवाज रेवन का यहां पर पहले एन्वी को clear करने का इन्वेन डिसेजन लिया एक अल्रेडी नौक है एक बंदा बचाया है नाइस अजिब टड़क मीनो की पार्ट फिनिश्ट वाई मीनो जोड है तु बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया मैं कुछ नी चाहिए भी कुछ प हैं दोनों में से कोई भी चीज़ते दोनों टीम है अच्छा घिलती है लेकिन वीनो क्लिफाइट ही हो गया गोडलाइक ऊप्रिंवाइट दोस्तों फोर सेभी वाइनल्स वीक वन आयं व्यापई एंटिटी कॉलिफाइट पहुत अच्छी बात है सोल पहले से क्लिफाइट बहुत अच्छी बात है अमेजिंग भाई अमेजिंग से क्लेस बिल्कुल नहीं कि मिनों ने गल्दी करती का एंड़ यह ठीक है चलेगा कोई दिक्कत नहीं है तोल यहां पर यह चकंडे के जाएगी एंड गोड लाइक सोल एंटिटी तीनों ही टीम यहां पर कॉलिफाई हुझेंगी दोस्तों आया हैपी क्या आप कुछ हो अगर आप फेट रहो तो क्या बता कुछ नहों बट मैं तो गुछ हूँ भाई तिम्पने बढ़िया एक नोक्या वे नाइस नाइस ट्राइंटी बढ़िया चिकन टिनर यहां पे आई कुछ सौल के द्वारा बट गोड लाइक का पहतरीन कमबेक मैं बोलूंगा एंटिटी का कमबेक देखने को मिला बहुत बढ़ाया लाइक ने भी कमबेक कर लिया भाई विल्कुल स्वादी आ गया भाई कौन सी वो टीम होने वाली है जो टॉप 16 में यहां प अब देखेंगे वह वो टोड आओ देखते हैं अवरोल स्रेंडिंग्स लाइव क्राफ्ट कॉलिफाइड एट 42 प्याइज व्यावले से यह वाले से यह व्यावले कॉलिफाइज गोडलाइक कौलिफाइड एश्टक 10 कोई दिक्कत निया देखो अभी इस ग्रुप से अप एनए वाई एंटिटी 7S RTGX IND गोड लाइक मोगो ट्याज डब्लू वॉल्ट एक्स एलो सी ओके रिवन यह जो भी टीम थी रिवन आखरी में इनके लिए बहुत इंपोर्टन था ही मैच जिनकी सोल से वाइट चल रही थी 43 पे कॉलिफाइड गया हो भी एं एक बाद देख लेते हैं गया इस कौन-कौन सी टीम है जो रहे गई इंप्रिंट रह गई 42 पे बिगप्राद रहे स्पोर्ट 41 पे रह गई मैडल यहां पर भार होते हुए जीटी यहां पर भार होते हुए TZ 35 पे बाहर होते हुए Blind भी बाहर होते हुए दोस्तों TF बाहर होते हुए भाई कितनी सारी टीमे BGS से बाहर हो गए यह में टीन टीमें बैस क्या Metal GT K9 ठीक है TZ, Row, Blind, TF कितनी बड़ी बड़ी टीमें बाहर हो गए यार बढ़ यार सब लोग तो देखो पॉली भाई नहीं हो सकते अभी इसमें तो हम कुछ नहीं कर दकते नेक्स पेज पर अगर हम देखे तो आरेंटी बहार होगी यूपी 50 अपने को बाहर देखने को मिलेगी आए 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 यार टीएफ का यार एक पुइंट चीए था भे और या भाई मेरे को बहुत पुरा लग रहा है टीएट के लिए को एक टीम थी जो राउंड पॉर में खेली थी आपको पता रहेगा जिसने टीएफ को बाहर कर दिया देख पुइंट से आपको पता रहेगा कौन से टींग अच्छी बात नहीं है वही दे लास्ट एक बार देख लेता का सीन एफ पेज अपने को देखने को मिलेगा यहां पर अपने को सारी टीमों को नाइस ट्राइब है जो भी जैस से अभी बाहर हुई है आप यहाँ तक पहुंचे हो बहुत बढ़ी बात है तो दोस्तों फिलाल अभी बिन देहिंगे आप आप लोग उसे नेक्सś में मिक्स्ट पीलिंग है मैं मीनों के लिए बहुत ज्यादा खुश हूँ एंड वेरी एपी पुर हिम कि वह कौलिफाई हो गया एंड एंड वेरी एपी एपी पॉर एंडिटी भी कौलिफाई होगी एंडिटी एंड गोडलाइक ने जो कमबक किया हो देखके बहुत अच्छ एंड सायोनारा